दोस्तों स्वागत है आपका आज की हमारी इस वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम भारत के electronic warfare systems के बारे में जानेंगे ये हमारे देश द्वरा बनाएंगे systems हैं इनके बारे में आज हम डिटेल में जानेंगे लेकिन इनके बारे में जानने से पहले हम ये जान लेते हैं कि electronic warfare होता क्या है दोस्तो electronic warfare युद्ध का वो शेतर है जो कि electromagnetic spectrum के उपर लड़ा जाता है जैसा कि आप जानते हैं कि आज कल हर एक military equipment जिसमें fighter aircraft, tanks, guns और missiles शामिल है इन सबी में electronics का इस्तिमाल किया जाता है और इनी electronics को अंधा करने के लिए और cripple करने के लिए ऐसे तरीके खुजे गए हैं जिससे दुश्मन के systems को पूरी तरह नकारा किया जा सकता है electronic warfare में electronic sport और electronic attack शामिल होता है इनको electronic sport measures और electronic counter measures का नाम दिया गया है अगर हम electronic sport measure की बात करें तो इसमें दुश्मन के threat का analysis और interception किया जाता है जिसमें ये radars और communication systems के against काम करता है और वहीं जो electronic counter measure system होते हैं ये दुश्मन के systems के against action लेते हैं और उनको jam कर देते हैं का crucial fourth dimension बन गया है और ऐसा युद्ध electromagnetic spectrum के उपर लड़ा जाता है जिसमें sophisticated detection jamming equipment का इस्तिमाल किया जाता है आज का युद्ध जो भी जीतेगा वो इस बात से decide किया जाएगा कि उसके पास कितना powerful electronic warfare system है यही कारण है कि हमारी military भी ऐसे ही electronic warfare system चाहती है जो कि भारत में बनाएं हों और हमारी armed forces के लिए बनाएं गये हों इसी जरूरत को पुरा करने के लिए 2005 में डी आडियो और बी एल और आर्मी की signal corps ने मिलकर एक communication jammer बनाया था जिसका नाम था समयुकता समयुकता को multiple jamming करने के लिए बनाया गया था इसका इसका इस्तिमाल दुश्मन के गेंस्ट wide range of communication frequencies के गेंस्ट किया जा सकता था और इसके साथ ही communication और illumination में इस्तिमाल किया जाने वाले electromagnet spectrum के गेंस्ट भी किया जा सकता था ये सिस्टम electronic intelligence और communication intelligence को भी handle कर सकता है अगर समयुकता सिस्टम को ऐसे और बनाएंगे systems के साथ compare करें तो इसकी range उनके मुकाबले में थोड़ी कम समयुकता सिस्टम की range 150 by 70 square kilometers है समयुकता एक direction finder के तौर पर भी काम करता है ये एक signal को intercept करकर उसकी source का पता लगा सकता है यानि कि एक signal को पकट कर ये उसको analyze करकर ये पता लगा सकता है कि ये signal कहां से आया है ये समयुकता सिस्टम हर तरह की radio frequencies को jam कर सकता है ये high frequency से लेकर mm wave frequencies को भी jam कर सकता है इसके साथ ही ये system radar frequencies को भी jam कर सकता है इसके बाद DRDO ने एक ज़्यादा powerful हिम शक्ती system develop किया था जिसने हमारे देश के लिए एक credible integrated electronic warfare system established कर दिया था इस system को induct करने से पहले ही इसकी field evaluation और trials actual area of deployment में हो गये थे जानने कि असल के युद शेतर में हो गये थे इसने हमारे देश की fire power को बहुत ज़्या बूस्ट किया था हिम शक्ती electronic warfare system एक बहुत ज़्या powerful system है जिसमें दो vehicle's या इससे ज़्यादा vehicle's का इस्तिमाल किया जाता है जिसमें antennas और एक शोटी dish antenna का इस्तिमाल किया जाता है ये 10,000 square kilometers के area में frequencies को जैम कर सकता है हमारी आर्मी ने ऐसस सिस्टम को जन्मू एंड कश्मीर में इस्तिमाल किया है जिसमें ये वहाँ पर signals को जैम कर सकता है जो की आतंकवादी इस्तिमाल करते हैं ये दुश्मन के wireless phones को जैम कर सकता है, satellite phones को जैम कर सकता है और radio receivers को जैम कर सकता है और इसके साथ ही ये mobile communication को भी जैम कर सकते हैं ये एक track and wheel based electronic warfare system है जो की offensive और defensive दोनों तरह की capabilities को provide कर सकता है इस सिस्टम को ऐसे design किया गया है कि ये mechanized formation के साथ काम कर सके जब एक conflict होगा तो इसका इस्तिमाल mechanized army के साथ किया जाएगा जो कि दुश्मन की line of defense को penetrate करेंगी और इस mechanized army को electronic attack से protect करना होगा और क्योंकि ये electronic warfare system एक mobile system है जाने कि इसे कहीं भी लेकर जाया सकता है तो ये हमारी mechanized army के लिए एक force multiplier के तोर पर काम करेगी इसे signal intelligence, surveillance, analysis और intersection, direction finding और position fixing, listing, prioritizing और communication jamming के लिए इस्तिमाल किया जा सकता है ये हरताने के radar signals को jam कर सकता है और ये युद्ध शेतर में हमारे खुद के electronic assets को भी protect कर सकता है और इसके साथ ही ये दुश्मन के system को भी तबाह कर सकता है और उनकी capability को बहुत ज़दा कम कर सकता है ये system tank formation के साथ इस्तिमाल किया जाएगा ये दुश्मन के tank communications, sensors और guidance systems को तबाह कर सकता है जैसा कि आप जानते हैं कि आज कल के tanks बहुत ज़दा advanced हो गए है और वो communications और अपने sensors और अपने guidance systems का बहुत ज़दा सहारा लेते है और अगर ऐसे system दुश्मन के communication systems और दुसरे systems को ही jam कर देंगे तो वो बिल्कुल अन्थ हो जाएंगे और उनका हारना तैह है ये दुश्मन की artillery observation post communication को भी jam कर सकता है जिससे दुश्मन हमारी movement को तो देख सकेगा लेकिन वो अपनी artillery battery को ये नहीं बता पाएगा कि वो उसे कहां पर fire करना है जैसा कि आप जानते हैं कि एक artillery gun को fire करने के लिए उसे location प्रवाइड करनी पड़ती है कि उसे कहां पर fire करना है और ऐसा काम करने के लिए artillery observation post लगाई जाती है जो कि artillery battery को ये बताती है कि उसे कहां पर fire करना है लेकिन ये system उनके communication को ही jam कर देगा जिससे वो अपने artillery battery के साथ communicate नहीं कर पाएंगे यहाँ पर आपको बताते हैं कि Russians को ऐसे jammers के मामले में best माना जाता है उन्होंने ground based jammers को बहुत अच्छी तरह इस्तिमाल किया है उन्होंने यूकरेन में एक बहुत बड़े antenna array को लगाया था जिसने communication jammer के तौर पर काम किया था वहाँ पर उन्होंने R330ZH Zytal सिस्टम इस्तिमाल किया था जिसने वहाँ पर mobile communication को भी jam कर दिया था और satellite phones को भी 5000 स्केर किलोमेटर के एरिया में jam कर दिया था ऐसा ही सिस्टम उन्होंने सीरिया में डिपलॉय किया था जिसका नाम कारकुशा था यह वहाँ पर Russian air basis को American और NATO intelligence missions के गेस्ट गार्ड करता है और इसके साथ ही वहाँ पर उनके jammers बहुत अच्छा काम कर रहे है जिसके कारण जिस एरिया में उनके ये jammer काम कर रहे होते है वहाँ पर कोई भी communication नहीं हो सकती है और यहाँ पर आपको बता दें कि जब भारत ने surgical strike की थी तब हमारे देश ने electronic warfare को बहुत ज़्यदा इस्तिमाल किया था हमारे देश ने पाकिस्तान के TPS 77 radar and communication system को jam कर दिया था और इसके साथ ही पाकिस्तान के network centric systems में हैक कर लिया था जिसके करन पाकिस्तान को ये पता ही नहीं चला कि हमारे कमांडोस ने वहाँ पर पहला ड्रॉप कर दिया है और उनका response time बहुत ज़्यदा लेट हो गया था यहाँ पर आपको बता दें कि जैसे आर्मेनिया और अजरबाइजान में ड्रोन्स का इस्तिमाल किया गया है और वो बहुत ज़्यदा सक्सेस्फुल हुआ है उसका कारण एक ये भी है कि वहाँ पर उन देशों के पास ज़्यदा पौरफू लेक्ट्रोनिक वारफिर सिस्टम नहीं है जो कि ऐसे ड्रोन्स को जैम कर सके लेकिन भारत के पास ऐसी केविल्टी बहुत हद तक अवेलिबल है यही कारण है कि हमारे एक गेंस्ट ऐसे ड्रोन बहुत ज़्यदा सक्सेस्फुल नहीं हो पाएंगे क्योंकि हमारे पास ऐसे लेक्ट्रोनिक वारफिर सिस्टम होंगे जो कि इन ड्रोन्स को जैम कर देंगे और उनकी केविल्टी बहुत ज़्यदा कम हो जाएगी तो दोस्तों आज की इस वीडियो में अतना ही अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो आप इसको जुरूर लाइक और शेर करें थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो जै हिंद जै भारत